Hello students, welcome you all back to AVKS Academy. Hope आपका प्रिपरेशन सही चल रहा होगा। अगर आपने प्रिपरेशन अब तक स्टार्ट नहीं किया है तो ज़रूर स्टार्ट कर लीजिएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन आपका नेक्स्ट मंथ ही आने वाला है। ठीक है, तो आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के मन में ये डाउट रहता है, या स्टूडेंट्स हमने कॉमनली ये क्वेश्चन पूछते हैं कि सर पॉलिटी के लिए कौन सा सब्जेक्ट, कौन सा बुक पढ़ना है, या साइंस के लिए हमें कौन सा बुक पढ़ना है, या हिस्ट्री के लिए कौन सा बुक पढ़ना है, या कंप्लीट जीएस के लिए मुझे कोई बुक लिस्ट रिफर कर दो। तो बेसिकली हम आपको रिफ़र कर देते हैं लक्ष्मीकांत पॉलिटी के लिए, या ज्योग्राफी के लिए हम आपको एन सी आर टी रिफ़र कर देते हैं, और आपको मैपिंग का भी कोई एटलस हम रिफ़र कर देते हैं। नेक्स्ट थिंग इज़ हिस्ट्री के लिए आपको एन सी आर टी और बिपिन चंद या आपको स्पेक्ट्रम रिफ़र कर देते हैं। लेकिन हम आपको ये नहीं बताते कि कौन से कौन से टॉपिक्स आपको प्रिपेयर करना है, हम नहीं, कोई भी आपको बताता नहीं है। ठीक है, लेकिन for the first time, for the first time CAPF history में हम आपको ये बताने वाले हैं कि टॉपिक्स आपको कौन से कौन से प्रिपेयर करने हैं। ये टॉपिक्स अब तक आपको कोई प्रोवाइड नहीं किया होगा। ठीक है, तो ये टॉपिक्स हम जो आपको प्रोवाइड करने वाले हैं that is more than enough. अगर वो टॉपिक्स आप एग्जाम में प्रिपेयर करके जाते हो तो डेफिनेटली आपका जो है अपर हैंड रहने वाला है, क्योंकि you know what exactly, what exactly the syllabus is. ठीक है, हमने यहाँ पे जो भी टॉपिक दिया है सारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू है। ठीक, क्योंकि एग्जाम में आपको टॉप नहीं करना है, top in the sense two fifty marks में दो सौ मार्क्स या वन एटी मार्क्स नहीं लेके आना है। एग्जाम में टू फिफ्टी मार्क्स है, टू फिफ्टी मार्क्स में से आपको बस वन थर्टी या वन फोर्टी के आसपास one thirty consider as a good score. ठीक है, तो ऑलमोस्ट और fifty percent of the marks आपको स्कोर करना है, यहाँ पे कोई आपको पीएचडी नहीं करना है। ठीक है, तो इस वन थर्टी या वन फोर्टी स्कोर के लिए ये सारे टॉपिक्स आपको काफ़ी हेल्प करेंगे, क्योंकि ये सारे टॉपिक्स है आपके examination point of view. Examination point of view मतलब एग्जाम में मैक्सिमम चांस है ये सारे टॉपिक्स से पूछे जाने का। मैक्सिमम चांस मतलब समझ लो हिस्ट्री से अगर बीस क्वेश्चन आते हैं तो ये सारे टॉपिक्स पढ़ के जाओगे तो वहाँ पे आप at least ten to fifteen question आप अटेम्प्ट करके आओगे। हमारा टारगेट बीस का बीस नहीं है, हमारा टारगेट है sixty to seventy percent of the question, that is enough. Sir at last मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, उसके बाद हम वीडियो शुरू कर देंगे। एट लास्ट मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि आपका प्रिपरेशन कभी भी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू होना चाहिए। ठीक है, तो देखो आप सिविल सर्विस के लिए कुछ अलग सा आपका स्ट्रेटेजी होता है, CAPF का अलग सा होता है, सीडीएस एग्जाम्स का अलग सा होता है, एसएससी एग्जाम्स का अलग सा होता है। तो अलग अलग एग्जाम का अलग अलग स्ट्रेटेजी है। तो ये एग्जाम के लिए अभी हम जो अभी आपको टॉपिक्स देने वाले हैं ये वो सारे टॉपिक्स आप फॉलो करो, ज़रूर आपको अच्छे इंप्रूवमेंट्स देखने को मिलेंगे। स्पेशली आप अगर ये टॉपिक्स सारे करके अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी देखोगे तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस यहाँ से आपको देखने को मिलेंगे। सो वीडियो आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट, अगर आप चैनल पे नए हो डू सब्सक्राइब और चैनल, और बेल आइकॉन भी आप प्रेस कर लो ताकि इन फ्यूचर जो भी अपडेट्स है आपको मिलते रहेंगे, ठीक है। इसके अलावा आप जो है प्रति एवरी टू डेज़ या थ्री डेज़ पे एक बार विजिट करते रहिएगा चैनल पे, ताकि आपको कोई नए अपडेट्स है तो वहाँ पे आपको प्रोवाइड हो जाएंगे, क्योंकि यूट्यूब यूट्यूब जो है सर्वर इश्यूज चल रहा है, सबको जो है नोटिफिकेशन नहीं सेंड कर पा रहा है, तो जो है डेफिनेटली आप जो है हमारा चैनल बार बार विजिट करते रहिएगा। इसके अलावा AVKS का टेलीग्राम चैनल है। आज हम जो कुछ भी डिस्कस करेंगे सारा कंटेंट आपको PDF फॉर्मेट में टेलीग्राम चैनल पे मिलने वाला है। डिस्क्रिप्शन के नीचे टेलीग्राम चैनल का लिंक रहेगा, वहां पे जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपके पास टेलीग्राम नहीं है देन AVKS का ऐप है, ठीक है, प्ले स्टोर पे जाओ, AVKS का ऐप रहेगा। AVKS के ऐप के अंदर भी हम ये PDF शेयर करने वाले हैं। ये PDF ही नहीं, ऐप के अंदर काफ़ी कुछ CAPF रिलेटेड हम शेयर करते रहते हैं और CAPF का ऑनलाइन कोर्सेज या CAPF का जो भी मटेरियल्स जो भी है वहाँ पे आपको ऐप में प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। और ऐप जरूर आपको डाउनलोड करना है और AVKS का टेलीग्राम चैनल आपको जरूर ज्वाइन करना है, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हिस्ट्री हम देख लेते हैं फर्स्ट, इसके उससे पहले ये पूरा रफ कर देते हैं, ठीक है। आपको फटाफट से ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है विदाउट एनी लेट, क्योंकि ये सब इतना अच्छा कंटेंट आपको कोई प्रोवाइड नहीं करेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल प्रोवाइड कर रहे मतलब यूटिलाइज करो। और देखो हिस्ट्री और culture, मतलब हिस्ट्री और culture के लिए कौन सा कौन सा chapters आपको पढ़ने हैं और uh, कौन से एन सी ई आर टीज़ में कौन सा क्लास का जो है एन सी ई आर टीज़ आपको पिक करना है। तो यहाँ पे क्लियरली हमने दिया है हिस्ट्री, ये देखो हिस्ट्री सिक्स लिखा है, मतलब history class six chapter number one, ये रहा आपका चैप्टर नेम। फिर से history class number six chapter number two, history class number six chapter number three, class number six chapter number four, class number six chapter number five. Same six class का पूरा पढ़ना है आपको, ज़्यादा कुछ टाइम नहीं लगेगा। आपने बुक देखा होगा ना, उतना मोटा कुछ बुक नहीं है, बहुत का ऑलमोस्ट ऑल एक मीडियम लेवल का बुक है, आराम से हो जाएगा। अगर सिक्स क्लास का पूरा बुक पूरा हो गया, उसके बाद आपको जाना है हिस्ट्री क्लास नंबर ट्वेल्व। आपको समझ में आ रहा होगा ना, ये ट्वेल्व ये वन क्या है करके, class number twelve chapter number one. फिर से यहाँ पर history class number twelve chapter number two, class number twelve chapter number three और class number twelve chapter number four. तो ऐसा कुछ आपको देखना है। नेक्स्ट मिडाइवल देख लेंगे। Medieval same history seventh class chapter number one, seventh class chapter number two, seventh class chapter number three, seventh class chapter number four. आपको कुछ नोट डाउन करने का जरूरत नहीं है क्योंकि ये PDF आपको मिलने ही वाला है। PDF आपको डाउनलोड करना ही नहीं, तुरंत ही जाके आप PDF, ये जो है PDF प्रिंट आउट भी ले लो। प्रिंट आउट लोगे तो आपको एटलीस्ट ये पता चलेगा, चलो मिडिवल में आपने समझ लो ये टॉपिक कवर कर दिया है तो टिक मार्क कर दो। टिक मार्क करने से आपको ये लगेगा कि अच्छा मेरा थोड़ा बहुत सिलेबस कंप्लीट हो रहा है, ठीक है। तो उसे इसे इस अकॉर्डिंग से आपका जो है प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। उसके बाद सेम ये ये ऑर्डर आपको फॉलो करना है, मतलब ये सारे chapters आपको कवर करना है। उसके बाद आ गया आपका मॉडर्न हिस्ट्री। मॉडर्न हिस्ट्री में भी देखो क्लास हिस्ट्री क्लास एट का जो है आपको आ, सारे chapters, मतलब वन टू सिक्स chapters आपको कवर करना है। उसके बाद चैप्टर के नेम भी यहाँ पे हमने आपको दिया है, ठीक है। उसके बाद हिस्ट्री क्लास नंबर ट्वेल्व, ठीक है, क्लास ट्वेल्व का वन टू फाइव chapters आपको कवर करना है, ठीक है। लेकिन हम मॉडर्न हिस्ट्री के लिए आपको रिकमेंड करते हैं स्पेक्ट्रम या बिपिन चंद, ठीक है। स्पेक्ट्रम या बिपिन चंद में ये सारे टॉपिक्स आपको कवर करना है। स्पेक्ट्रम या बिपिन चंद दोनों में से कोई ना कोई एक बुक ले सकते हो। स्पेक्ट्रम थोड़ा मोटा लगता है, बिपिन चंद थोड़ा आपको मीडियम लेवल का आ जाता है बुक, तो दोनों में से कोई ना कोई एक बुक आप जो है देख सकते हो। अगर आप अभी टाइम के हिसाब से देखोगे तो बिपिन चंद आप देख सकते हो, क्योंकि बिपिन चंद जो है थोड़ा इलाबोरेटिवली, मतलब कम पेजों में थोड़ा इलाबोरेटिव करके दे दिया है। वही स्पेक्ट्रम अगर आप कोई कोचिंग के सहायता कर रहे हो तो स्पेक्ट्रम आप जो है रेफर कर सकते हो, क्योंकि स्पेक्ट्रम एक बढ़िया बुक है, लेकिन इट्स अ टाइम कंज्यूमिंग, बहुत टाइम लेता है, लेकिन आपके कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे स्पेक्ट्रम में बहुत ही क्लियर हो जाते हैं आसान तरीके से, ठीक है। और culture के रिगार्डिंग देखो, culture आपको ज़्यादा कुछ खास प्रिपेयर करने का ज़रूरत नहीं है, लेकिन पेंटिंग्स, literature, डांस, म्यूजिक और रिलीजन, ये ये पूरा जो है AVKS का करंट अफेयर्स का मटेरियल आता है, ठीक है। वहाँ पे हम ये पूरा कवर कर देते हैं, तो उसके लिए आपको उतना चिंता करने का जरूरत नहीं है। लेकिन सिलेबस मतलब पूरा देना है बोल के हमको, हमने आपको ये पूरा दिया है, ठीक है। इसके अलावा आप साइंस आ जाता है, साइंस में देख लो, यहाँ पे साइंस में class number ten chapters, class number nine, class number eight, class number seven, तो ये सारे chapters आपको कवर करने हैं, ठीक है। साइंस में ये सारे chapters. नेक्स्ट AVKS का साइंस का भी मटेरियल आएगा, ठीक है। एक दस दिन वेट कर लो, AVKS का साइंस का भी मटेरियल आ जाएगा, यही यूट्यूब में हम रिलीज करने वाले हैं, तो वो साइंस का मटेरियल भी आप परचेस कर सकते हो। लास्ट ईयर सेम मटेरियल से जो है almost all twenty two question out of thirty, twenty two question आपका एग्जाम में डायरेक्ट आ गया है, ठीक है। तो इस साल कुछ हम अपडेट करके आपको प्रोवाइड करने हैं, आ, करने वाले हैं। एक अराउंड एक हंड्रेड पेजेस जो है इसमें ऐड होने वाला है, तो ऑलमोस्ट ऑल एक चार सौ पचास पेजेस का बुक जो है आपके सामने हम लेके आने वाले हैं इस साल, मतलब ऑलमोस्ट ऑल नोटिफिकेशन टाइम तक हम लेके आ जाएंगे। नेक्स्ट केमिस्ट्री, केमिस्ट्री में भी हमने यहाँ पे क्लियरली आपको chapters पूरा प्रोवाइड कर दिया है, तो ये सारे chapters आप जो है रेफर कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आ जाए आपका बायोलॉजी, ठीक है। बायोलॉजी भी यहाँ पे चेक कर लो, ये सारे chapters आपको रेफर करना है बायोलॉजी के, ठीक है। लेकिन बायोलॉजी में यहाँ पे देख लो, हमने बायोलॉजी का ट्वेल्थ क्लास का भी दे दिया है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास का भी, सॉरी ट्वेल्थ क्लास का दिया है, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास में जो आपका Biotechnology भी है, तो Biotechnology थोड़ा वहाँ से आपका कवर हो जाएगा। अगर एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं तो आराम से जो है आप अटेम्प्ट करके आ जाओगे, ठीक है। इसके अलावा बायोलॉजी का जो है फर्स्ट सिक्स chapters भी आप प्रिपेयर कर सकते हो अगर आपके पास टाइम है। Biology class twelve first six chapters आप रेफर कर सकते हो अगर आपके पास टाइम बच जाता है, ठीक है, क्योंकि ये सब पढ़ने में ही ऑलमोस्ट आपका बहुत टाइम लग जाएगा, तो उसके ऊपर थोड़ा ध्यान दे, दे देना, ठीक है। नेक्स्ट ज्योग्राफी में हमने थोड़ा ये आपको आ, क्या बोलते हैं, सेक्शन वाइज डिवाइड कर दिया है, जैसा कि यूनिवर्स हो गया है, अर्थ बेसिक्स, सो थोड़ा हमने यहाँ पे सेक्शन वाइज नेक्स्ट रॉक्स और जियोलॉजी, ऐसा आपको सेक्शन वाइज हमने डिवाइड कर दिया है। तो सेक्शन वाइज आप जो है ये सारे <clears throat> टॉपिक्स आप कवर कर सकते हो। वो ज्योग्राफी के लिए कोई आपको रेफरेंस मटेरियल फॉलो करने की जरूरत नहीं है, N C E R Ts are the best. Geography के लिए एन सी ई आर टी आपके लिए बेस्ट रहेगा, ठीक है। अगर आप कोई ऑनलाइन या क्लासरूम कोचिंग अगर आप मतलब कहीं से ले रहे हो, नो इश्यू एट ऑल, आपको वहीं पे क्लियर हो जाएगा। लेकिन अगर आप सेल्फ प्रिपरेशन कर रहे हो, आप better you stick to the N C E R Ts, क्योंकि वो आपके लिए थोड़ा ईजी लैंग्वेज में रहेगा। दूसरा कोई बुक पढ़ोगे तो आपको समझ में भी नहीं आएगा, ठीक है। Better you stick to the N C E R Ts. Next science यहाँ पे देख सकते हो, यूनिवर्स का यहाँ पे दिया है, अर्थ का यहाँ पे दिया हुआ है, कौन से कौन से आपको chapters पढ़ने हैं। नेक्स्ट रॉक्स और जियोलॉजी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि लैंड फॉर्म्स होता है यहाँ पे, geomorphic process, almost all one to two question every year यहाँ से पूछे जाते हैं, तो ज़रूर आपको ये आपको कवर करना है। Next is climatology, atmosphere and climatology यहाँ से कवर करना है। नेक्स्ट ओशनोग्राफी भी कवर करना है, डिजास्टर रिलेटेड ये भी आपको देख लेना है थोड़ा बहुत। नेक्स्ट ये पूरा ज़रूरत नहीं है, हमने जस्ट आपको सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू दिया, पूरा इतना ज़रूरत नहीं है, तो ये सारे टॉपिक्स आप देख लो। उसके बाद फिजिकल ज्योग्राफी में क्या क्या कवर करना है, कौन से कौन से chapters देखने हैं, वो भी आप आराम से हम ठीक से देख लो यहाँ पे। नेक्स्ट रिवर्स, रिवर्स के रिगार्डिंग आप देख सकते हो, geography ninth class, tenth class, eleventh class, twelfth class में यहाँ पे chapters भी हमने दे दिया है, वो chapters बस आप देख लो, बस इनफ है। तो यहाँ पे और एक हमने आपको प्रोवाइड किया है इकोनॉमिक ज्योग्राफी करके, ठीक है। देखो यहाँ पे सिलेबस जो भी हम बता रहे हैं that is not only useful for paper one but also for paper two. Paper two के लिए भी यूजफुल है, ठीक है। तो ये मत बोल देना सर इकोनॉमिक ज्योग्राफी क्वेश्चन कभी कभी आते कभी कभी नहीं आते हैं, ओके यस एक्सेप्टेड, लेकिन ये जो है इकोनॉमिक ज्योग्राफी आपके पेपर टू के लिए काम आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ से बस एक रीडिंग दे देना ज्योग्राफी, ये टेंथ क्लास स्पेशली ट्वेल्थ क्लास में होता है, टेंथ और ट्वेल्थ क्लास में, ठीक है। लास्ट chapters होते हैं ऑलमोस्ट ऑल, टेंथ क्लास का फाइव सिक्स सेवन chapters और ट्वेल्थ क्लास का सेवन टू ट्वेल्व chapters. तो बस एक ओवरव्यू दे, देख लेना, ज़्यादा कुछ इसमें उतना घुसने का जरूरत नहीं है, काफ़ी है। Same as it is human geography का भी ज़्यादा कुछ घुसने का जरूरत नहीं, बस paper two point of view आपको पढ़ना है तो पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये world human and economic geography same as it is मैं आपको जो बताया था, तो ये सब जो है स्टैटिक में आते हैं, ठीक है। तो इतना आपको इसमें घुसने का ज़रूरत नहीं है, जस्ट एक ओवरव्यू दे दो, that is more than enough. Twelfth class का अगर आपको ज़्यादा हैवी लगता है, ट्वेल्थ क्लास का ना पढ़ो भी चलता है, ठीक है। बस ज्योग्राफी सेवन्थ और एट्थ का पढ़ लो, ट्वेल्थ क्लास का नहीं पढ़ने से भी आपका काम आराम से चल जाएगा, ठीक है ना। तो एग्रीकल्चर यहाँ पे आपको प्रोवाइड कर दिए हैं, एग्रीकल्चर आप जरूर पढ़ के जाओ। ये सारे चैप्टर जो है एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से हमने आपको प्रोवाइड किया है। नेक्स्ट एनवायरनमेंट एंड बायोडाइवर्सिटी, ठीक है।
तो इसके लिए अगर कोई आप मटेरियल फॉलो कर रहे हो कोई बात नहीं, फॉलो कर लो, नहीं तो आप क्या कर सकते हो, साइंस होता है ना, साइंस आपका एन सी आर टी से ना, science N C R T six to ten उठा लो, ठीक है। सिक्स टू टेन के लास्ट दो तीन chapters होते हैं, लास्ट टू टू थ्री chapters, ठीक है, सारे आपके एनवायरनमेंट और बायो मतलब इकोलॉजी स्पेशली वो डिनोट करता है, तो वो लास्ट टू थ्री chapters पढ़ सकते हैं। इसके अलावा बायोलॉजी का जो है ट्वेल्थ क्लास के लास्ट सिक्स chapters, तो बायोलॉजी ट्वेल्थ क्लास का लास्ट सिक्स chapters आप रेफर कर सकते हो, ठीक है। तो इसके ऊपर उतना भी फोकस मत करना, ये लास्ट में करना फोकस, ठीक है, लास्ट में जब टाइम आपका बच जाए वो टाइम पे करना, क्योंकि यहाँ से जो क्वेश्चन आते हैं काफ़ी मतलब आसान तरीके, आसान आता है, यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन वेटेज नहीं है। अगर पूछा जाएगा दो तीन क्वेश्चन पूछा जाएगा, वो भी आपका ऑलमोस्ट ऑल अगर आप ज्योग्राफी साइंस पढ़ रहे हो वहीं से ही कवर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉलिटी, पॉलिटी में हमने जस्ट यहाँ पे आपको जस्ट लक्ष्मीकांत नेक्स्ट इलेवेंथ क्लास ऐसे करके लिख दिया है, लेकिन जब आपको PDF मिलेगा, ठीक है, PDF में सारे chapters वहाँ पे लिखे रहेंगे, ठीक। नेक्स्ट करंट अफेयर्स और मैथ्स के रिगार्डिंग हम एक डेडिकेटेड वीडियो बनाएंगे, लेकिन करंट अफेयर्स और uh, ये इसके रिगार्डिंग हमने ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका है, लेकिन वो लास्ट ईयर का है, इस साल थोड़ा अपडेट करके बना देंगे, इसके लिए थोड़ा आपको वेट करना है, ठीक है। अभी तक जो भी हमने डिस्कस किया है पूरा जो है आपको क्या करना है, डाउनलोड करना है और प्रिंट आउट लेना है, उसके बाद सेम एज इट इज आप फॉलो कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप जो है AVKS का सहायता लेके अगर आप ये एग्जाम क्रैक करना चाहते हो तो AVKS का OLP प्रोग्राम्स आपके लिए अवेलेबल है। OLP ऑनलाइन लर्निंग प्रोग्राम आपके लिए अवेलेबल है, जिसमें हम आपको प्रोवाइड करेंगे paper two classes, complete paper two, जिसमें आपको पेपर टू क्लास मिलेंगे, पेपर टू टेस्ट सीरीज मिलेगा, पेपर टू का बुक मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट जो कोर्स है वो उसका नाम जो है लक्ष्य टेस्ट सीरीज, इसमें पेपर वन और पेपर टू दोनों टेस्ट सीरीज आपके कवर हो जाएंगे। इसके अलावा एक कंप्लीट कोर्स है, ठीक है। कंप्लीट कोर्स मतलब जिसमें आपका पेपर वन के क्लास हो जाएंगे, पेपर टू के भी क्लास हो जाएंगे, नेक्स्ट टेस्ट सीरीज भी हो जाएगा, और इसके साथ साथ जो ये तीनों ये तीनों कोर्सेज के साथ साथ आपको एक पेपर टू का बुक भी आपके एड्रेस में फ्रीली डिलीवर हो जाएगा, ठीक है। तो ये अगर ये कोर्स आपको लेना है तो स्क्रीन के ऊपर जो नंबर्स आपको दिख रहे हैं वो नंबर पे कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, हम ज़रूर आपका सहायता करेंगे। And do download this PDF from Telegram channel and do subscribe our channel. Thank you, thank you very much.